Hello students, welcome back to Prabha classes. आज का जो हमारा टॉपिक है वो jurisprudence सेकंड से रिलेटेड है, जो कि कंसेप्चुअल पार्ट कहा जाता है। देखिए jurisprudence को टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट पार्ट आपका बेसिक अगर कहा जाए, जो कि आपका बताता है कि लॉ क्या होता है, उसका ओरिजिन कहाँ से आया है, सोर्सेज क्या हैं, ठीक है। जैसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो आपके जूरिस्ट हुए हैं उन्होंने अपने अपने स्कूल्स में उसको डिफाइन किया है। सेकेंड पार्ट आपका कंसेप्चुअल पार्ट होता है, जो कि जो बेसिक कंसेप्ट हैं उनके ऊपर डिपेंड होता है। जनरली अगर मैं इस पार्ट की अगर बात करूँ तो इस पार्ट की ज़रूरत कहाँ पड़ती है। मान लीजिए कोई पोजीशन से रिलेटेड मैटर है या आपको अपना जो टाइटल है वो प्रूफ करना है, तो सबसे पहले आपको ये प्रूफ करना होगा कि टाइटल समझना होगा कि टाइटल होता क्या है, पोजीशंस क्या होता है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको पहले पता होनी चाहिए। तो ये इसको कौन एक्सप्लेन करता है, आपका जो कंसेप्चुअल पार्ट है jurisprudence का वो करता है, जिसे हम jurisprudence सेकंड कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो LEGAL RIGHTS nd duties से रिलेटेड है, जिसमें सबसे पहले हम राइट्स को देखेंगे, then duties को। तो बेसिकली अगर हम बात करें राइट एंड ड्यूटीज की, तो हम समाज में रहते हैं और समाज में रहने के नाते हम एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आते रहते हैं, जिसमें कि हम हमें कभी-कभी कुछ राइट्स मिलते हैं, ठीक है, और दूसरे पर्सन की कुछ ड्यूटीज उसे परफॉर्म करनी होती हैं, यानी कि एक दूसरे के प्रति हमारी राइट और ऑब्लिगेशन यानी कि ड्यूटीज रहती हैं। राइट और ड्यूटीज क्या होती हैं? पिलर होती हैं लॉ की। अगर राइट और ड्यूटीज ही नहीं होंगी तो लॉ का क्या फायदा। इसलिए कहा जाता है कि किसी भी एक अच्छे लॉ के लिए वहाँ के जो सोसाइटी, नॉर्मल सी बात है, अगर ड्यूटी परफॉर्म नहीं करेगा कोई पर्सन तो दूसरे के राइट का इन्फ्रिंजमेंट होगा, ठीक है, इन्फ्रिंजमेंट होगा तो फिर लॉ ही क्यों एग्जिस्ट करे। लॉ क्या करता है, हमें राइट को ही तो प्रोटेक्ट करता है, इसीलिए तो एग्जिस्ट करता है। तो इसलिए कहा जाता है कि राइट और ड्यूटी क्या है, पिलर है लॉ की। देखिए टाइप्स ऑफ राइट की अगर हम बात करें तो कुछ मॉरल राइट्स होते हैं और LEGAL RIGHTS होते हैं। मॉरल राइट्स वो होते हैं जो ह्यूमन सेंस पर डिपेंड करते हैं, यानी कि जो हमारे सेंस कहते हैं कि ये उचित है और ये सही है, ठीक है, वो हमारे मॉरल राइट्स होते हैं। इनके पीछे कोई विधि का बल नहीं होता है कि अगर आप LEGAL RIGHTS और अपनी ड्यूटीज परफॉर्म नहीं करेंगे तो आप पनिश्ड किए जाओगे, ठीक है। इसके पीछे सैंक्शंस क्या होते हैं, एक तरह से कहा कि पब्लिक ओपिनियन, मतलब लोग क्या कहेंगे इस तरह से, या फिर जो ईश्वर है वो हमें दंडित करेगा, ये सब चीज़ें इनके पीछे फोर्स होता है। अगर कोई पर्सन का वायलेशन करता है तो इसके लिए कोई अगेंस्ट लीगल एक्शंस नहीं लिया जा सकता है। LEGAL RIGHTS क्या होते हैं? LEGAL RIGHTS वो होते हैं जो प्रोटेक्टेड होते हैं हमारे लीगल जस्टिस के अकॉर्डिंग, और ऐसे इंटरेस्ट होते हैं जिनका वायलेशन करने पर लीगल रॉन्ग कहा जाता है।
और ये आपकी क्या होते हैं, इन्फोर्सेबल बाय लॉ होते हैं। अगर इनका कोई वायलेशन करता है तो उस पर क्या है, आप उसके अगेंस्ट लीगल एक्शन ले सकते हैं, यानी कि किसी दूसरे पर्सन को बाउंड कर सकते हैं कि वो अपनी ड्यूटी परफॉर्म करे। डेफिनेशन पे अगर हम आए तो जॉन ऑस्टिन की डेफिनेशन है। ऑस्टिन क्या कहते हैं राइट के बारे में? ये कहते हैं a party has a right when other or others are bound or obliged by law to do or forbid towards or in regards of him. क्या होता है राइट्स? पार्टी का एक ऐसा अधिकार होता है जहाँ पर वो किसी दूसरे को कुछ करने या ना करने से कंट्रोल कर सकता है, यानी कि उसको फॉरबिड कर सकता है, मना कर सकता है कि आप ऐसा, या तो कह सकता है आप ऐसा करें या फिर आप ऐसा ना करें। तो जहाँ उसके पास ये पावर होती है वहाँ पर क्या होता है, कहा जाता है कि उसका राइट है। नेक्स्ट हॉलैंड क्या कह रहे हैं? हॉलैंड कह रहे हैं कि राइट क्या है, कैपेसिटी है, एक आपकी योग्यता है, residing in one man's of controlling with the assent and assistance of the state और एक्शंस ऑफ the capacity है किसी पर्सन की किसी दूसरे के एक्शन को कंट्रोल करने की, और किसके थ्रू ये जो उसे पावर मिली है, कैपेसिटी मिली है दूसरे के एक्शन को कंट्रोल करने की, ये किससे मिली है, स्टेट से मिली है। ठीक है। नेक्स्ट आपका पॉलक क्या कहते हैं, वो कहते हैं right is freedom allowed and power confer by, एक ऐसी स्वतंत्रता है जो कि आपकी लॉ के थ्रू कन्फर की जाती है। नेक्स्ट ईरिंग कहते हैं legal right is a legally protected interest. एक LEGAL RIGHTS को कहते हैं ईरिंग की इंटरेस्ट है, आपका एक ऐसा हित है जो लॉ के थ्रू प्रोटेक्टेड है। अगर आपका किसी चीज में इंटरेस्ट है और लीगल इंटरेस्ट है तो वो लॉ प्रोटेक्ट करेगा, और लीगली प्रोटेक्टेड अगर आपका इंटरेस्ट है तो वही आपका राइट है। नेक्स्ट आपका ग्रे, ग्रे कहते हैं कि जो LEGAL RIGHTS हैं एक पावर है जहाँ पर एक व्यक्ति हैज मेक एन पर्सन और पर्सन टू do और refrain from doing a certain act और सर्टेन एक्ट, जहाँ पर कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति या व्यक्तियों को क्या करता है, रेफ्रेन करता है, उन्हें रोकता है किसी सर्टेन किसी एक्ट को करने से या ना करने से। ठीक है। As far as power arise from society imposing a legality upon a person और पर्सन, और किसी सामने वाले पर्सन पे क्या होती है, ड्यूटी होती है कि वो उसी एक्ट को करे या फिर उस एक्ट को ना करे। नेक्स्ट आपके इसेंशियल आते हैं, इसेंशियल एलिमेंट्स आते हैं ऑफ LEGAL right, कि जो LEGAL RIGHTS हैं उनके क्या-क्या आवश्यक तत्व हो सकते हैं, किसे हम किन तत्वों को मिलाकर, मानी कि जो लीगल हमारे राइट्स हैं उनमें कौन-कौन से तत्व विद्यमान होते हैं कि जिससे हम कह सकते हैं कि हाँ ये राइट है। तो सामन ने फाइव इसेंशियल एलिमेंट्स बताए हैं आपके LEGAL RIGHTS के। The first is the person of inherent, यानी कि सब्जेक्ट ऑफ राइट। अगर हिंदी में मैं कहूँ कि अधिकार का धारण करता, The first essential element legal right is there must be a person who is owner of right. किसी भी राइट को इनहेरिट करने के लिए, होल्ड करने के लिए किसकी जरूरत होती है? किसी एक पर्सन की जरूरत होती है। ठीक है, तो यहाँ पे जो पर्सन होल्ड कर रहा है सब्जेक्ट ऑफ द राइट है। दूसरी चीज द पर्सन ऑफ इंसिडेंट यानी कि सब्जेक्ट ऑफ ड्यूटी। अब ऐसा कोई पर्सन भी होना चाहिए जो कि अपनी ड्यूटी परफॉर्म करेगा। क्यों? जब तक कोई सामने वाला अपनी ड्यूटी परफॉर्म नहीं करेगा तब तक आपका राइट नहीं एग्जिस्ट करता है। मान लीजिए ये एक पर्सन है, इसका राइट है कि अपनी प्रॉपर्टी को वो एंजॉय करे, ठीक है, एंजॉय कब करेगा वो? अपने जब तक सामने वाला जो है, किसी जो पर्सन है आपका, ये सामने वाला जब तक इस प्रॉपर्टी में कोई इंटरफेरेंस नहीं करेगा। तो इस पर्सन की क्या ड्यूटी है कि वो इस पर्सन की प्रॉपर्टी में इंटरफेरेंस ना करे। अगर वो ड्यूटी परफॉर्म नहीं करेगा तो इसका राइट का कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं रहेगा, अगर एक तरह से हम कहें तो। तो यही ये कह रहा है कि द पर्सन ऑफ इनहेरिटेंस यानी कि ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जो राइट्स को इनहेरिट करे, धारण करे। दूसरी चीज, दूसरा एसेंशियल कहता है कि सब्जेक्ट टू द ड्यूटी एक ऐसा पर्सन होना चाहिए जो कि ड्यूटी परफॉर्म करे। किस, कौन सी ड्यूटी परफॉर्म करे? इस LEGAL RIGHT से रिलेटेड जो सामने वाले पर्सन की ड्यूटी है वो परफॉर्म करे। यानी कि एक पर्सन होना चाहिए जो राइट को होल्ड करने वाला है, एक ऐसा पर्सन होता है जो कि ड्यूटी परफॉर्म करता है। For example, if X has a particular right against Y, अगर एक्स का राइट है किसके अगेंस्ट, वाई के अगेंस्ट अगर कोई राइट है तो यहाँ पर जो एक्स पर्सन है वो इनहेरिट कर रहा है उस राइट को, and Y is the subject of incident. यहाँ पे क्या है, वाई की ये ड्यूटी है कि जो भी आप उसका राइट है यानी कि एक्स का राइट है उसके राइट में कोई भी इंटरफेरेंस ना करे। ठीक है, तो legal right acquired against another person or person who are under the corresponding duty to respect that right. Such a person is called person of incident or subject of the duty. तो ऐसा पर्सन जो ड्यूटी परफॉर्म करता है वो आपका कहलाता है सब्जेक्ट ऑफ ड्यूटी, यानी कि कर्तव्य का धारण करता। हिंदी में अगर कहें हम तो इसे हम कहेंगे कर्तव्य का धारण करता और इसे क्या कहेंगे, अधिकार का धारण करता। नेक्स्ट इसेंशियल आपका subject matter of legal right. अब नॉर्मल सी बात है कि आपका एक पर्सन होगा, ठीक है, फर्स्ट इसेंशियल हमारा हो गया कि एक पर्सन होना चाहिए। दूसरा इसेंशियल हो गया कि ड्यूटी को परफॉर्म करने वाला होना चाहिए, तभी उसका राइट एग्जिस्ट करता है। तीसरा इसेंशियल ये कह रहा है, अब मान लीजिए कि ये एक, मान लीजिए एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, इस प्रॉपर्टी का होल्ड करने वाला फर्स्ट इसेंशियल कह दिया कि इस प्रॉपर्टी को होल्ड कौन करेगा, ठीक है, फर्स्ट इसेंशियल आपका ये कहा, ठीक है, इस एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं। दूसरा इसेंशियल क्या कहा कि इस प्रॉपर्टी में कोई अदर पर्सन इंटरफेरेंस नहीं करेगा, ये उसकी ड्यूटी है। तो दूसरा इसेंशियल क्या कहता है, ये पर्सन अपनी ड्यूटी परफॉर्म करेगा। अब ये है कि ये जो आपका ये जो जिससे रिलेटेड ये जो है इसमें राइट क्या बनते हैं। अब मान लीजिए कोई प्रॉपर्टी है, ठीक है, ये प्रॉपर्टी है, इससे रिलेटेड इसके क्या क्या राइट हो सकते हैं, इस प्रॉपर्टी को यूज करने का राइट है, इसको सेल करने का, मॉर्गेज करने का, ये सारे राइट्स क्या हैं आपके, आ, क्या नाम है, subject matter of legal rights. अगर हिंदी में कहें कि अधिकार, vidhik adhikar की अंतर्वस्तु, अंतर्वस्तु यानी कि मेन राइट्स कौन कौन से हैं उसके, तो content of legal right deal with the subject matter of the legal right relates to some activities. इसमें बताया ना सम एक्टिविटीज, एक्टिविटीज जैसे कि सेल करना, मॉर्गेज करना, ठीक है, गिरवी रखना, ये सारी चीज एक्टिविटीज होती हैं आपकी उस प्रॉपर्टी से रिलेटेड, ठीक है। Activities to do और not to do any act for forbearance. It obliges a person to act of forbear in the favour of person who is entitled of the right, ठीक है। तो जो भी इसके इससे रिलेटेड आपकी जो राइट्स बन रहे हैं वो आपकी क्या है, वो है आपकी subject matter of legal right, यानी कि अधिकार की अंतर्वस्तु। नेक्स्ट अगर हम कहें object of the legal right, object यानी कि यहाँ पे अगर हिंदी में हम कहें ऑब्जेक्ट का मतलब होता है विषय वस्तु। अब यहाँ पे ये पर्सन है, ये प्रॉपर्टी है, ठीक है, ये प्रॉपर्टी है, इसका एक धारण करता है, ठीक है, इससे रिलेटेड एक विधिक जो कर्तव्य है उसको परफॉर्म करने वाला पर्सन है। राइट क्या है इस प्रॉपर्टी से रिलेटेड, इसकी सब्जेक्ट मैटर यानी कि जो इसकी अंतर्वस्तु है कि वो सेल कर सकता है, मॉर्गेज कर सकता है, यूज कर सकता है, ठीक है, ट्रांसफर कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, वो सारे आपकी क्या है, अंतर्वस्तु है, subject matter of the legal rights. अब ये जो प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी है कौन सी, ठीक है, ये प्रॉपर्टी आपकी है कौन सी, मान लीजिए ये लैंड है, ठीक है, तो ये लैंड यानी कि भूमि है, तो सब्जेक्ट मैटर क्या है, सॉरी ऑब्जेक्ट क्या है इसका, कि ये मतलब एक पर्टिकुलर भूमि है, ठीक है, विषय वस्तु यानी कि विषय वस्तु क्या है उसकी, भूमि है, लैंड है, जिससे रिलेटेड आपको राइट्स मिल रहे हैं, ठीक है, यानी कि the things और an object over which the right is existed is called object of the right. तो ये क्या कहलाएगा आपका, ऑब्जेक्ट ऑफ द राइट, ठीक है। I hope is that clear. Next आपका फिफ्थ एसेंशियल है title of the right. Title is nothing but giving the name of the legal right. अब जैसे कि मैंने आपको बताया था एग्जाम्पल से कि एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, इसमें एक पर्सन है। फर्स्ट एसेंशियल जो हमारा कह रहा है कि एक पर्सन होना चाहिए उस को धारण करने वाला, ठीक है, जो इससे रिलेटेड अधिकार उसको धारण करने वाला। अब इसके वहाँ पे सेकंड एसेंशियल कहता है कि इसकी ड्यूटी को परफॉर्म करने वाला पर्सन होना चाहिए, ठीक है, ड्यूटी परफॉर्म करने वाला, और ये क्या है, राइट को इनहेरिट करने वाला पर्सन होना चाहिए। तीसरा एसेंशियल क्या कहता है कि इससे रिलेटेड जितने आपके राइट्स हैं, सेल, मॉर्गेज वगैरह, ये सारे क्या हैं उसकी आपकी अंतर्वस्तु हैं। फोर्थ एसेंशियल क्या कह रहा है कि सब्जेक्ट मैटर मतलब ऑब्जेक्ट क्या है, इसकी विषय वस्तु क्या है, तो विषय वस्तु क्या हो गई इसकी, लैंड। मान लीजिए ये भूमि है, ठीक है, भूमि से संबंधित है हमारे ये सारे अधिकार, तो ये आपकी विषय वस्तु हो गई। अब नेक्स्ट आपका जो है नेक्स्ट इसेंशियल आपका क्या कहता है कि ये जो है टाइटल ऑफ द राइट, यानी कि अधिकार का स्वत्व यानी कि स्वामित्व। अब ये जो आपका पूरे जो प्रॉपर्टी है, जो लैंड है, ये आपकी है या नहीं, ये कौन क्लेरिफाई करेगा, ये कैसे पता चलेगा? तो आपकी इस लैंड यानी कि भूमि से रिलेटेड कि ये आपकी है, जो भी डॉक्यूमेंट्स, डीड्स वगैरह जो आपके पास हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स, ये आपके क्या कहलाएँगे, टाइटल ऑफ द राइट। ठीक है, इसी से प्रूफ होगा कि आपको ये जो राइट्स है आपका इसके लैंड के ऊपर, इस पे आपका टाइटल है, आपका स्वामित्व है। तो ये आपके इसेंशियल हो गए। आई होप कि आपके LEGAL RIGHTS और उसकी डेफिनेशंस और उसके इसेंशियल क्लियर होंगे। आज का वीडियो यहीं तक, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, आगे LEGAL RIGHTS के टाइप्स हम देखेंगे और कुछ थ्योरीज देखेंगे। तो thanks for watching, please like, share and subscribe. Take care, bye bye.